भारतेन्दु हरिश्चंद्र ने जब अठारह में बलिया के ददरी मेले में लेक्चर दिया था तो मैं दो लाइनें वो लिखते ले आया था, जिसमें उन्होंने कहा था, समझाने की कोशिश की थी मेले में जो जनसमूह था, जो लोग उनको सुन रहे थे, कि हिंदू, जैन, मुसलमान सब आपस में मिलिए, जाति में कोई चाहे ऊंच हो या नीचा, सबका आदर और समादर कीजिए, जो जिस योग्य हो उसको वैसा मानिए, उसको सम्मान दीजिए, छोटी जाति के लोगों का तिरस्कार करके उनका मन मत तोड़िए। जाहिर सी बात है कि आज हम 21वीं सदी का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, भारतेंदु हरिश्चंद्र 19वीं सदी का प्रतिनिधित्व कर रहे थे अठारह में। उस वक्त भी इस तरह की ही विषमताएं और समताएं समाज में थीं, इस तरह की ही स्थितियां थीं। समाज कभी बहुत बेहतर नहीं था। शायद इसीलिए विचारकों की जरूरत पड़ी, सुधारकों की जरूरत पड़ी, संतों की जरूरत पड़ी, ऋषियों की जरूरत पड़ी और आज भी जरूरत है। समाज कभी राम राज्य वाला नहीं हो सकता।